तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? अगर आप एक स्मार्टफोन खरीदना चाहते हो अंडर 5000 में तो यही सही मौका है फ्लिपकार्ट में स्मार्टफोन खरीदने की। तो इस वीडियो पे मैं आप लोगों को सबसे बेस्ट स्मार्टफोन दिखाने वाला हूँ जो 5000 में आती है। तो अगर आप एक सबसे बेस्ट स्मार्टफोन खरीदना चाहते हो तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देख लेना। आप लोगों को सभी फोन के अंदर तगड़ी स्पेसिफिकेशन भी देखने के लिए मिल जाती है एंड आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप भी मिलती है। सो अगर आप इस चैनल पर नए हो या वीडियो पे नए हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो चलो गाइस, इस वीडियो को बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, बात करेंगे फोन के बारे में। इस फोन का नाम है Realme C thirty. So specification के अंदर आपको डिस्प्ले में 6.5 इंच की H D plus I P S L C display देखने के लिए मिल जाती है, जिसके अंदर आपको 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट है एंड ब्राइटनेस लेवल के अंदर आपको 400 निट्स ब्राइटनेस लेवल है एंड 88.7% के आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो के साथ आती है। मतलब चिन एंड बेजल साइज में आपको ज्यादा साइज देखने के लिए नहीं मिलती है। प्रोसेसर में भी आपको यूनिसॉक टी सिक्स ट्वेल्व की प्रोसेसर है जो काफी अच्छा प्रोसेसर है। डे टू डे लाइफ में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड रैम स्टोरेज के अंदर भी आपको two G B RAM thirty two G B storage के साथ आती है, जिसका टाइप आपको L P D D R four X RAM type है, U F S two point two की स्टोरेज टाइप है। एंड इस फोन के अंदर आप मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हो, अप टू वन टी बी तक आपको सपोर्ट है मेमोरी कार्ड लगाने की। एंड कनेक्टिविटी के अंदर भी आपको डुअल नैनो सिम लगा सकते हो इस फोन के अंदर, जो डुअल फोर जी वोल्ट को सपोर्ट करती है। मतलब आपको दोनों सिम के अंदर डुअल फोर जी यूज कर सकते हो सेम टाइम पे। एंड फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी बैकअप है जो टाइप सी चार्जिंग को सपोर्ट करती है, मतलब आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाती है इस फोन में। कैमरा के अंदर भी आपको एट मेगापिक्सल का मेन कैमरा एंड आपको एलईडी फ्लैश मिलती है। एंड फ्रंट कैमरा के अंदर भी आपको फाइव मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है जो एलईडी फ्लैश लाइट के साथ आती है। वीडियो में भी आप ten eighty P at thirty F S में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो मेन कैमरा में। फ्रंट कैमरा में आपको seven twenty P at thirty F S में वीडियो रिकॉर्डिंग करने का भी ऑप्शन है। फाइनली बात करेंगे इस फोन की प्राइस के बारे में। ये फोन आपको फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज में मिल जाती है। सो फाइव थाउजेंड के अंदर ये आप इस चाहो तो फोन को ले सकते हो। सो नेक्स्ट फोन का नाम है Infinix Smart six H D. So बात करेंगे इस फोन की स्पेसिफिकेशन के बारे में। डिस्प्ले के अंदर आपको 6.6 इंच की I P S T F T display देखने के लिए मिल जाती है, जो सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करती है। ब्राइटनेस लेवल पे भी आपको 500 निट्स ब्राइटनेस लेवल है। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो के अंदर भी आपको 90.66% के आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने के लिए मिल जाएगा। एंड प्रोसेसर के बारे में बात करें तो MediaTek Helio A twenty two processor है, जो काफी अच्छा प्रोसेसर है इस प्राइस रेंज में। एंड रैम एंड स्टोरेज के अंदर भी आपको two G B RAM thirty two G B storage के साथ आती है, जिसका टाइप आपको L P D D R four X RAM type है। E M C P five point one आपको स्टोरेज टाइप देखने के लिए मिल जाएगा। एंड इस फोन के अंदर आप मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हो, up to five twelve G B तक आपको सपोर्ट है। एंड डुअल नैनो सिम के साथ आती है, जो डुअल फोर जी वोट को सपोर्ट करती है। बैटरी के अंदर भी आपको फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी बैकअप है। कैमरा में भी आपको एट मेगापिक्सल का मेन कैमरा एंड आपको डुअल फ्लैश लाइट के साथ आती है। फ्रंट कैमरा में आपको फाइव मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, जो एलईडी फ्लैश भी देखने के लिए मिल जाती है फ्रंट साइड में। वीडियो रिकॉर्डिंग भी आप ten eighty P at thirty F S में कर सकते हो। सो फाइनली इस फोन का प्राइस है five thousand rupees. So five thousand rupees में आप इस फोन को खरीद सकते हो। अगर आप कुछ ऑफर अप्लाई करोगे तो आपको फाइव थाउजेंड के अंदर भी मिल सकती है। सो गाइस, बात करेंगे नेक्स्ट फोन के बारे में। इस फोन का नाम है Poco C thirty one.
सो स्पेसिफिकेशन के अंदर आपको डिस्प्ले में 6.3 इंच की H D plus I P S L C display देखने के लिए मिल जाती है, जिसके अंदर आपको 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट है एंड 80.97% के आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो के साथ आती है। प्रोसेसर के अंदर आपको मीडियाटेक हीलियो जी थर्टी फाइव की प्रोसेसर है, जो काफी अच्छा प्रोसेसर है जी सीरीज का। गेमिंग में भी आपको अच्छा परफॉर्मेंस देखने के लिए मिल सकती है। एंड रैम एंड स्टोरेज के बारे में बात करें तो three G B RAM thirty two G B storage के साथ आती है, जिसका टाइप आपको L P D D R four X RAM type है। E M M C five point one आपको स्टोरेज टाइप देखने के लिए मिल जाती है। एंड फोन के अंदर आप मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हो, up to five twelve G B आपको सपोर्ट देखने के लिए मिल जाती है इस फोन के अंदर। सो कनेक्टिविटी के अंदर भी आपको डुअल नैनो सिम का सपोर्ट है एंड डुअल फोर जी का सपोर्ट भी है, मतलब आपको डुअल फोर जी यूज कर सकते हो साथ में। फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी बैकअप है। कैमरा में भी आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप है इस फोन के अंदर। थर्टीन मेगापिक्सल का मेन कैमरा के साथ टू मेगापिक्सल का macro lens and two megapixel का डेप्थ सेंसर भी है। फ्रंट कैमरा में आपको five megapixel selfie camera, video recording आप ten eighty P at thirty F S में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। एंड फाइनली बात करेंगे इस फोन की प्राइस के बारे में। ये फोन सिक्स थाउजेंड रुपीज का फोन है। अगर आप कुछ ऑफर लगा लोगे फ्लिपकार्ट में अभी अवेलेबल है एंड आपको ये फोन फाइव थाउजेंड रुपीज में मिल जाएगा। सो गाइस अब हम बात करेंगे लिस्ट की आखिरी फोन के बारे में। अगर आप एक हज़ार ज्यादा लगा सकते हो तो इस फोन को आप जरूर खरीद सकते हो। सो बात करेंगे इस फोन के बारे में। इस फोन का नाम है Micromax in two B. So specification के अंदर आपको डिस्प्ले में 6.52 इंच की H D plus I P S L C display देखने के लिए मिल जाती है, जो 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करती है एंड आपको 89% की स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने के लिए मिल जाती है। प्रोसेसर के अंदर आपको यूनिसॉक टी सिक्स टेन की आपको प्रोसेसर है एंड रैम एंड स्टोरेज के अंदर आपको दो वेरिएंट है, four G B RAM plus six G B RAM वाला। अगर आप एक हज़ार ज़्यादा लगा सकते हो तो सिक्स जी बी रैम आप खरीद सकते हो, अगर आपको नहीं लगानी है तो आप फोर जी बी वाला वेरिएंट खरीद सकते हो। सो स्टोरेज के अंदर आपको sixty four G B storage देखने के लिए मिल जाती है, जिसका टाइप आपको L P D D R four X RAM type है and E M M C five point one आपको स्टोरेज टाइप देखने के लिए मिल जाती है। एंड फोन के अंदर आप मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हो, up to two fifty six G B आपको स्टोरेज की सपोर्ट है एंड डुअल नैनो सिम के साथ आती है, जो डुअल फोर जी सपोर्ट करती है। पता है डुअल फोर जी सपोर्ट आपको दोनों सिम के अंदर एक साथ यूज कर सकते हो। सो बैटरी के अंदर भी आपको फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी बैकअप है, जो टाइप सी चार्जिंग केबल के साथ आती है, मतलब आपको टाइप सी पोर्ट है इस फोन के अंदर। कैमरा में भी आपको डुअल कैमरा सेटअप है, जिसके अंदर आपको थर्टीन मेगापिक्सल का मेन कैमरा के साथ आपको टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिल जाती है। फ्रंट कैमरा में आप 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आपको इस फोन के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा। वीडियो रिकॉर्डिंग आप ten eighty P at thirty F S में दोनों कैमरे के साथ कर सकते हो, फ्रंट एंड बैक साइड पे। सो प्राइस के बारे में बात करेंगे। पहला वेरिएंट जो four G B sixty four G B वाला वेरिएंट है वो आप लोगों को फाइव थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाती है। एंड अगर आप six G B and sixty four G B वाला वेरिएंट खरीदना चाहते हो तो ये फ़ोन आपको सिक्स थाउजेंड कुछ रुपीज़ में मिल जाती है। अगर आप कुछ ऑफर लगा लोगे ये फ़ोन आपको सिक्स थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाएगा। सो गाइस मैं आप लोगों को बेस्ट सेलिंग स्मार्टफोन दिखा चुका हूँ अंडर फाइव थाउजेंड रुपीज़ में। आपकी नीड के अकॉर्डिंग कोई भी स्मार्टफोन खरीद सकते हो। सो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पे मिलता हूँ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।